इन से मैंने छपा मारा दूद 120 रुप्य हो गया तो दिन के बाद कम्छिनर साब को लिफाफा पहुच गया दूद 140 रुप्य हो गया मन मस थी यह दादा गिरी यह बस कोई कहने वाला नहीं है बस पर सो 120 था अब जब इन्हों पता चला है कोई छापा नहीं है 140 चला रहें जब कोई कुछ थे बढ़ हैं 140 रेट सो भी जलाएंगे उसको पैसे मिलते हैं पर जेमें जेमें चले जाते हैं बस वह अपने वीगों में गाड़ी में चले जाते हैं बात खत्व पर नहीं हम 10-20 रुपे इजाफा होने वाला है अब तक तो 15 करोड रुपे अवाम की जेड़ पर बड़न डाला जा रहा है माना कास्वाबाद में एक डेरी में मौजूद हैं वहां लोगों से गुफ्तुकू करेंगे इंतजामिया की भागदोर देखकर तो ये लगता है कि उन्होंने उन इंतजामिया को हवाम का दर्द और तकलीफ है लेकिन जब हम रोड पे लोगों से मालुमात करते हैं तो उनके क् कि इनके रेड चापे या चलान करना किसी काम आ रहे हैं या नहीं ये पब्लिक से मालुम करेंगा ये जो चलान कर रहे हैं लोग इंतजामिया उससे कम हो रहा है दूद या वही कीमत पर करा है मेरा अरजी है कि इनसामिया काम है और मीडिया काम है यह पर दूद कितना किलो मिल रहा है क्या किलो मिल रहा है पांचे था हीं रख पढ़ता है क्या फरक पड़ता ये तो मुझे बता हुंना एक 140 रुपे किलो है मार्केटी में 120 रुपे दूद मिलता है येँ यहां पे 140 रूपे मन मस थी है दादा गिरिये बिस जो बड़े बड़े अफसरान जो सेक्रियरीटी गांड के साथ आते हैं च्छापे कॉम आड़ते हैं चालान करते हैं को पैसे मिलते हैं जेम जेम में चले जाते हैं बस वो है अपने ुपी तौडार आपको नजर आत तोबार और पीर को 120 रुपे दे रहे दे उसके बाद 140 रुपे पाद में 140 रुपे हम लोग मजदूर कमाने वाले बंदे रोजाना दस बीज़ चड़ते जा रहे हैं कहा जा करी बंदे जी हमारे साथ साथ साबिक जनल सेकेटरी और केटल कालोनी मोजूद हैं आमिर साब उनसे गुफ्तुकु करेंगे आमिर तब 120 रुपे सरकारी रेट है आप किस रेट में मार्किट में डेरी वालों को दूद दे रहे हैं पिछले कई सालों में कई अपनी एप्लीकेशन दी हैं जिसको हवा की जो न उड़ा देते हैं इंतजामिया कुई महसूस कुछ नहीं करती हैं कि हम भी तो फार्मर हैं आप ये जनरल ही देख रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान के पूरी दुनिया में जब जो है इंग्रीडियन्स के आइटम्स के रेट बलती बल कई सो गुनाग बढ़ चुके हैं तो क्या फार्मर उससे हम मतासिर नहीं हो रहे हैं तो गौर्मिन्ट को रेट दिया था कि 127 रुपे 50 पेसे कि ये कास्ट आफ प्रोडक्शन है इस वक्ट वो कास्ट आफ प्रोडक्शन एक सो साथ रुपे से उपर चली गई है तो जब गौर्मिन्ट हमारे को सप्लाइ नहीं कर सकती आज जो है रेट बढ़ने की वज़ा ये कि मजीद अभी आपको हफते दस दिन में नहा रेट मिलेगा कि नहां दस बीस रुपे इजाफे होने वाला है क्योंको फार्मर इस कंडिशन में नहीं है वो दिवालिया हो रहे है रोज फार्मर कोई ना कोई बेच कर जा रहा है योमिया पूर है एक अंदाजे से कितना लीट अगर दूद फरोगत हो रहा है मेरा अंदाज है कि को ढई लाक लीटर तक्रीबन दूद है अधरबाद में जो होना सप्लाई होता है जो फार्मर देता है तक्रीबन है अगर ढई लाक योमिया अगर हम बीस रुपे से जो अवाम पे बढ़ रहा है आपके अपनी परेशान से भी जो हमारी कास्ट अफ प्रोडक्शन 160 रुपे कम असकम है उससे भी कम में इस वक्त दूद जो है दुकानदार को सप्लाई कर रहे हैं अभी आपने काए कि मजीद दूद मेंगा होता जा रहा है मजीद आम मेंगा करेंगे दूद हम नहीं करेंगे लेकिन आहलात हैं फ ने साबिक सेक्टी जरनल ओल्ड केटल कालोनी आमिर साब की गुफ्तू को सुनी जिनका कहना था कि अब तक तो पंदरा करोड रुपे अवाम की जेब पर बड़न डाला जा रहा है माना अगर अकूमत ने कोई एकदमात नहीं किये ये बड़न मजीद भड सकता है कैमरा में नवीत कायम खानी के साथ इमरान मेलिक मिरान टिब्यों नहदराबाद